नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube channel Safal Study IQ में आपका स्वागत है। टीजीटी वालों ने जो slp दायर किया है supreme court में, उस बारे में आगे अभी क्या कुछ अपडेट हो आई है, फिर जो सरकार के द्वारा जो slp दायर किया गया है उस बारे में अभी क्या अपग्रेडेशन आई है, फिर उसके बाद panchayat Sachiv वाले जो है slp तो किए हैं, तेरह जिला के स्टूडेंट्स ने slp दायर किया है supreme court में, फिर जो है कुछ स्टूडेंट्स जो है ग्यारह जिला के उन्होंने जो है हाईकोर्ट में क्या कुछ किया है, उनकी गलतियों का खामियाजा क्या भुगतना पड़ सकता है पूरे पंचायत panchayat Sachiv जो vacancy पर अभी खतरा मंडरा रहा है उस कारण से, इस बारे में आपको एनालिसिस, इस पूरी एनालिसिस इस वीडियो में हम बताएंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे डायरी नंबर देख सकते हैं two five two six three twenty twenty, ये है state of Jharkhand versus Soni Kumari, यानी जो झारखंड सरकार है वो सोनी कुमारी के अगेंस्ट supreme court गई है और slp दायर की है। और उसकी सुनवाई आपको पता होगा नौ दिसंबर को थी, और नौ दिसंबर के सुनवाई में बस इतना हुआ कि सोनी कुमार के, के वकील जो है वो supreme court का उनका ये कहना था कि वो कभी नहीं चाहता था कि जो vacancy यानी जो एडवर्टाइजमेंट है उन्हें रद्द किया जाए, वो इस पक्ष में नहीं थे। उनका बस एक मांग है कि जो रिजर्व डिस्ट्रिक्ट है उन पर जो नियुक्ति हुई है उसको लेकर वो जो है हाईकोर्ट गई थी, हाईकोर्ट की थी, उनका ये मानना है। और इसके लिए फिर अगला डेट दिया गया है और अगला डेट जो है पच्चीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को दिया दे दिया गया। देख सकते हैं पच्चीस जनवरी दो हज़ार इक्कीस को ये नेक्स्ट डेट दे दिया गया। ये मामला देख सकते हैं झारखंड झारखंड सरकार का, जो झारखंड सरकार के द्वारा slp दायर किया गया है वर्सेस सोनी कुमारी के अगेंस्ट में। अगला अपडेट है, देख सकते हैं ग्यारह दिसंबर दो हज़ार बीस को जो है नेक्स्ट सुनवाई है और ये हेयरिंग है, देख सकते हैं टीजीटी वाले लोग का, जो टीजीटी वाले slp दायर किए थे supreme court में, उसकी सुनवाई होगी ग्यारह दिसंबर को। इसमें क्या कुछ खबर आएगी आगे मैं आपको बताऊंगा बहुत जल्द। अगली बात करते हैं panchayat Sachiv के स्टूडेंट्स के लिए। तो panchayat Sachiv के सभी चौबीस जिला के स्टूडेंट्स से मैं ये कहना चाहता हूँ कि आप जो है निर्णायक मोड़ पर अपने vacancy को बचाने के, के लिए जो है आपको supreme court में ध्यान रखिएगा। supreme court में आगे जो है आपको जो भी कुछ करना है, बड़े अच्छे वकील करना है या जो भी करना है, आप supreme court पर ध्यान दीजिए। बहुत सारे स्टूडेंट्स जो हैं, मेरे बात को ध्यान रखिएगा, बहुत सारे स्टूडेंट्स जो है अलग अलग मुद्दे पर अपने अपने अलग अलग वकील से राय लेकर जो है पैसे की उगाही कर रहे हैं और आप लोग उन्हें दे भी रहे हैं। बहुत कुछ ऐसे ग्रुप लीडर हैं जिनको जो है इस केस से, इस vacancy से कोई मतलब नहीं है, बस वो पैसे की उगाही कर रहे हैं और जो जिनको जो मन कर रहा है वो उसी वकील के बात में आकर जो है आ, कह सकते हैं कि वो कहीं हाई कोर्ट में जाकर तो कोई supreme court जा रहे हैं, कोई कुछ कर रहे हैं। तो मैं सभी panchayat Sachiv के स्टूडेंट से कहना चाहता हूं कि सभी वकील जान गए हैं कि टीजीटी और panchayat Sachiv वालों लोग को आसानी से जो है पैसा ठगा जा सकता है। इस कारण आप लोग किन्हीं की बात में आ रहे हैं और बहुत सारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं अभी भी जो है फिर से हाई कोर्ट जा रहे हैं। जब तक यहाँ आपको पता होगा पहले भी ग्यारह जिला के panchayat Sachiv के स्टूडेंट्स तीन तीन जो अलग अलग लीडरों के द्वारा हाई कोर्ट में इसके लिए जो है रिट पिटिशन डाला गया था। फिर भी जो आपको पता होगा कि हाई कोर्ट ने लंबा चौड़ा डेट देके उससे जो है की कर दिया, कभी पच्चीस दिसंबर, पच्चीस फरवरी का एक डेट दिया गया, दूसरा में जो है आठ महीने का समय दिया कि जो है जेएसएससी आगे की प्रक्रिया जारी करे। लेकिन आपको पता होगा दोस्तों कि जब तक जब तक supreme court में जब सब, सब कुछ क्लियर नहीं हो जाता तब तक जो है पंचायत से VACANCY पर कुछ नहीं होने वाला, ये सभी को पता होगा। और जो है याद रखिएगा हाईकोर्ट से ऊपर होती है सुप्रीम supreme court, तो हाईकोर्ट का फैसला कभी भी बदल सकता है। अभी बहुत ऐसी खबर है कि बहुत सारे panchayat Sachiv स्टूडेंट जो है पैसे की उगाही करके फिर से जो है झारखंड हाईकोर्ट में आ, देख सकते हैं उगाही करके फिर से जो है हाईकोर्ट का दरवाज़ा खटखटाए हैं और ये कतई ठीक नहीं है। अभी इस वक्त जो है आप लोग कोशिश करना चाहिए अपने VACANCY को बचाए कैसे। और panchayat Sachiv के स्टूडेंट्स एक बात को ध्यान रखिएगा, आप में से बहुत ऐसे ग्रुप लीडर हैं जिनको जो है इस panchayat Sachiv VACANCY से कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि आपको पता होगा panchayat Sachiv को जो एक्टिव लीडर है उनको अच्छी तरह से पता होगा कि बहुत सारे स्टूडेंट्स ये जो panchayat Sachiv का धरना प्रदर्शन सिर्फ जो है अभी कह सकते हैं एक दो महीना से शुरू नहीं हुए या फिर पिछले दो तीन महीना से, पिछले दो तीन साल से चल रही है। आपको पता होगा कि रिजल्ट के लिए भी धरना प्रदर्शन किया गया था, रिजल्ट की मांग को लेकर। फिर जब रिजल्ट का टाइपिंग आया, टाइपिंग का डेट निकालने के लिए धरना प्रदर्शन किया गया था जेएसएससी के समक्ष, फिर टाइपिंग के बाद जो है जेएसएससी के समक्ष धरना प्रदर्शन किया गया था। तो आपको पता होगा इन सभी धरना, फिर राजभवन में धरना प्रदर्शन बहुत बड़ा बड़े स्तर पर किया गया था। इन समय में बहुत सारे लीडरों ने भाग लिया, लेकिन बहुत सारे लीडर नहीं थे। क्या उस वक्त वो उतना एक्टिव नहीं थे? अचानक जो है मोरावती में बहुत ज़्यादा एक्टिव हो जाते हैं और वो बहुत क्या कहते हैं अपना दिखाने लगते हैं कि मैं बहुत बड़ा लीडर हूँ panchayat Sachiv का पता याद रखिएगा वैसे लीडर बहुत सारे ऐसे भी हैं जो जेपीएससी में भी धरना प्रदर्शन दे चुके हैं, हालांकि वो जेपीएससी क्वालिफाई नहीं कर चुके थे बल्कि फेल कैंडिडेट्स थे। इस कारण छात्र नेता मनोज यादव ने उन लोगों का साथ नहीं दिया था क्योंकि वो जेपीएससी के फेल कैंडिडेट्स थे और उसके बावजूद भी वो धरना प्रदर्शन में शामिल थे और उलिहातू गए थे और कहाँ कहाँ वो नहीं गए थे। बहुत सारे स्टूडेंट्स ऐसे हैं। तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स हैं panchayat Sachiv में वो मिल गए हैं जिन लोगों का एक ही मकसद है राजनीति करना। उन्हें जो है कि, किसी तरह की panchayat Sachiv के VACANCY को लेकर कोई भी मतलब नहीं है और आपको बहलाया जा रहा है, पैसे की उगाही की जा रही है गलत तरीके से। और याद रखिएगा अभी आप जैसे अभी बस supreme court में पैसे की जरूरत है चौबीस सौ जिला के panchayat Sachiv स्टूडेंट्स के लिए और दूसरा कहीं भी नहीं है। अगर फिर भी अगर अगर पैसे की उगाही की जा रही है, पैसे अगर लिया जा रहा है बहुत सारे स्टूडेंट्स को, तो अगर कल दिन अगर खतरे में आ जाए VACANCY, अगर कल दिन अगर आप लोगों को पैसे की सख्त जरूरत हो तो ऐसा स्थिति में कौन पैसा देगा? क्योंकि आप लोग पहले ही इतना अगर पैसे बार बार मांगते रहेंगे स्टूडेंट से तो उन्हें पता नहीं, वो तो यही इच्छा करे कि ये लास्ट बार देना चाहिए, इसके बाद मुझे और कभी नहीं देना पड़े, हमारे VACANCY सेफ हो जाए और हमें जो नौकरी लग जाए। लेकिन बार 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 हर चीज़ में पैसे के पैसे मांगना, अभी देखा जा रहा है ग्यारह जिला के स्टूडेंट्स के द्वारा फिर कह सकते हैं हाईकोर्ट के लिए झारखंड हाईकोर्ट में फिर से जो है सही निर्णायक मोड़ पर है, अपने VACANCY को बचाना चाहते हैं तो slp जो दायर किया गया है supreme court में उस पर ध्यान दीजिए। धन्यवाद।
Roughly बहुत।